बिहार की सौम्या देश की उन विद्यार्थियों की सूची में शामिल हैं जो प्रधानमंत्री NARENDRA MODI के साथ 7 सितंबर को चांद पर CHANDRAYAAN 2 के ऐतिहासिक लैंडिंग को देख सकेगी। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान परिषद ISRO ने सौम्या को ट्रेकिंग सेंटर बंगलोर में आमंत्रित किया है, जहां प्रधानमंत्री के साथ CHANDRAYAAN 2 को चांद पर उतरते हुए देखा जा सकेगा। सौम्या बिहार के नवादा जिले के वारिसलीगंज के बाली गांव निवासी राजनंदन शर्मा की बेटी है। वह बोध गया के अमर ज्योति स्कूल की 8वीं की छात्रा है। सौम्या का चयन क्विज कंपटीशन के जरिए हुआ है। 10 मिनट में 20 सवालों के जवाब देने थे। सौम्या ने इसे 8 मिनट में ही हल कर दी थी। यह क्विज 8वीं से 10वीं तक के विद्यार्थियों के लिए था। दरअसल प्रधानमंत्री ने मन की बात कार्यक्रम में साइंस के प्रति बच्चों की रुचि बढ़ाने के लिए क्विज कंपटीशन का जिक्र किया था।
Hello, I am Soumya Kumari from Standard 8. I have been selected to witness Chandrayaan 2 landing on moon with Prime Minister at ISRO headquarters. Actually, meeting with Prime Minister was just like a dream for me. And when I got to know about this, I just applied for it. My family members supported me for this. And when I got the email, I felt very proud that moment.
दरअसल समूचे देशवासियों को इस पल का बेसब्री से इंतजार है। ISRO के मुताबिक CHANDRAYAAN 2 7 सितंबर को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र में उतरेगा। वैसे तो दुनिया के 5 देश अमेरिका, रूस, यूरोप, चीन और जापान सॉफ्ट लैंडिंग करा पाया है। भारत ऐसा करने वाला छठा देश होगा, लेकिन लैंडर और ROVER साथ साथ उतारने के कारण भारत चौथा देश बन जाएगा। इसके पहले अमेरिका, रूस और चीन लैंडर और ROVER उतार चुका है। भारतीय के लिए सबसे खास बात यह है कि चांद के दक्षिणी ध्रुव में चंद्रयान उतारने वाला भारत दुनिया का पहला देश बनने जा रहा है। यह दुर्गम क्षेत्र माना जाता है। दक्षिणी ध्रुव में अब तक किसी देश ने यान नहीं उतारा है। भारतीय CHANDRAYAAN 2 इसे संभव करने जा रहा है। CHANDRAYAAN 2 के जरिए चांद पर पानी की संभावना और मनुष्य के रहने की संभावना तलाशी जाएगी। CHANDRAYAAN 2 में 1.4 टन का लैंडर है, जिसका नाम विक्रम रखा गया है। लैंडर के अंदर 27 किलोग्राम का ROVER है, जिसे प्रज्ञान नाम दिया गया है। लैंडर के लैंडिंग के बाद प्रज्ञान उससे निकलेगा। यह प्रज्ञान चांद की मिट्टी का रासायनिक विश्लेषण करेगा, जबकि विक्रम चंद्रमा की झीलों का अवलोकन करेगा। एक दशक पहले CHANDRAYAAN 1 के जरिए चंद्रमा की सतह पर पानी के अणुओं की मौजूदगी का पता लगाने के बाद से भारत पानी की तलाश जारी रखे हुए है।
बता दें कि 22 जुलाई को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से 2:43 पर चंद्रयान 2 को लॉन्च किया गया था। इस शक्तिशाली रॉकेट GSLV Mark 3 M1 को बाहुबली का नाम दिया गया है। इसकी लागत 978 करोड़ रुपए है। 3,84,400 किलोमीटर यानी 2,40,000 मील के सफर के बाद चंद्रयान 2 चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा। चंद्रयान 2 की सफलता भारत की प्रतिष्ठा से जुड़ा है। 2007 में रूसी अंतरिक्ष एजेंसी रॉसकॉस्मॉस ने साथ काम करने की बात कही थी। ISRO को लैंडर देने का वादा भी किया था। चंद्रयान 2 का डिजाइन तैयार भी कर लिया गया था। जनवरी 2013 में लॉन्चिंग की तिथि भी लगभग तय कर दी गई थी, लेकिन बाद में रूसी एजेंसी लैंडर देने से पीछे हट गई। इसके बाद भारत के वैज्ञानिकों ने देसी तकनीक से लैंडर का निर्माण किया है। यह सफलता इस बात का प्रमाण होगा कि भारतीय वैज्ञानिक किसी से कम नहीं हैं।
हमें उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। इसे लाइक और शेयर भी करें। ऐसे ही वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।